स्वागत है सभी का। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही elusive bird. ये टिपिकली बहुत शाय होता है ये बर्ड जो आप पक्षी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इसका नाम है Greater Coucal और इसको हिंदी में हम Bharadwaj या महोक पक्षी के नाम से जानते हैं। इसका साइंटिफिक नाम है Centropus sinensis. इसको crow pheasant और Sanskrit में कुकुम भी कहते हैं। बहुत ज़्यादा ये शाय होता है, ख़ास तौर पर इंसानों की नज़र, जब ये इंसानों को देख लेता है तो तुरंत डर कर या शर्मा कर उड़ जाता है। तो बहुत लकी हूँ कि मुझे इत, इतने पास आने का इस इसके इतने पास आने का मौका मिला है। तो ये देखिए, बहुत ही majestic bird, ये देखिए फिर से ये उड़ गया। तो मैं ये कह रहा था कि बहुत shy bird होते हैं, इनकी जो फ्लाइट होती है वो बहुत छोटी होती है, लंबी दूरी तक ये नहीं उड़ते हैं और नीचा उड़ते हैं। ये मेंबर है कुकू कुकू फैमिली के और ऑर्डर Cuculiformes को बिलोंग करते हैं। इनकी weak flight होती है और ज़्यादातर समय हम इनको इसी तरीके से ग्राउंड पर शिकार ढूंढते हुए देख सकते हैं। ये इन, इनकी डाइट जो है बहुत वेरीड डाइट है, जिसमें ये insects, बड़े insects, रेप्टाइल्स जैसे lizards, अंडे, छोटे पक्षी, यहाँ तक कि सांप पर भी ये हमला करते हैं। तो बहुत और बहुत aggressive bird है जब बात आती है दूसरे creatures की, इंसानों से बहुत शर्माते हैं। इनकी एक डीप रेजोनेंट कॉल होता है जो हमको सुबह और शाम के समय गार्डन्स में सुनाई देता है। अ, बहुत aggressive creature होता है ये और इसीलिए इनको हम रैप्टर की तरह देखते हैं, रैप्टर की तौर तरह दिखाई देता है, लेकिन रैप्टर जैसी बिल नहीं होती इनकी। दूसरे बर्ड्स जो होते हैं ये इसकी मौजूदगी में बहुत केयरफुल हो जाते हैं, बहुत अलर्ट हो जाते हैं, क्योंकि स्लो मूविंग और weak flight flight होने के बावजूद ये बहुत aggressive होता है और अंडों पर, छोटे पक्षियों के अंडे और छोटे पक्षियों पर भी हमला करता है। तो पक्षी इसके आसपास होने पर सावधान हो जाते हैं। क्योंकि इनको देख पाना और इनको रिकॉर्ड कर पाना बहुत मुश्किल है, तो ये काफ़ी ज़्यादा fascinated bird, fascinating bird लगता है मुझे। बहुत ज़्यादा majestic bird है ये। और जो Lesser Coucal है वो wetlands और डैम grassland के आसपास उनका हैबिटेट होता है। तो इसमें Greater Coucal और Lesser Coucal भी आते हैं, सब स्पीसीज बोल सकते हैं। और Greater Coucal जो है, आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, एक large non parasitic member है Cuckoo order का। हमको मालूम है कुकू बर्ड्स जो होते हैं वो दूसरों के घोंसलों में अंडा रखकर चले जाते हैं, तो इसको पैरासिटिक कहा जाता है। लेकिन ये पक्षी ऐसा नहीं है, इवन दो ये पार्ट है कुकू फैमिली का। ये अपने घोंसले खुद बनाते हैं और समर के दौरान, और दो से तीन अंडे ये एक क्लच में रखते हैं। और इनका जो ये पूरे इंडिया में वाइड स्प्रेड पाए जाते हैं, ऑलमोस्ट पूरे इंडिया में।
Indian subcontinent South East Asia में, और इनकी कई सेवरल सब स्पीसीज़ है, कई को फुल स्पीसीज़ भी माना जाता है। कौवे की तरह दिखने वाला पक्षी है, लेकिन इसकी लंबी पूंछ और कॉपरी ब्राउन रंग के पंख होते हैं और वाइड रेंज ऑफ हैबिटेट्स जिसमें जंगल, जंगल से लेकर के कल्टीवेशन और गार्डन्स में भी इनको देखा जा सकता है। रूबी रेड कलर की इनकी आंखें होती है। फीमेल्स जो है मेल से थोड़ी बड़ी होती है साइज़ में, प्लूमेज में कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं होता। सुबह के समय ज़्यादा एक्टिव होते हैं, लेट आफ्टरनून में ज़्यादा एक्टिव होते हैं और इनका जो नेचुरल इकोसिस्टम है ये moist shrublands, dry grassland, wetland और रिवराइन हैबिटेट्स में रहना पसंद करते हैं। इनका ब्रीडिंग सीजन जो है वो बारिश के समय होता है, जून से सितंबर के बीच में नॉर्दर्न इंडिया में, और मोनोगैमस बर्ड है। नेस्टिंग साइट जो है इनकी डेंस vegetation, बैम्बू थिकेट्स, ऐसी जगहों पर, डेंस फोलिएज वाली जगहों पर ये घोंसला बनाना पसंद करते हैं। कोर्टशिप डिस्प्ले की बात करें तो मेल इसमें फीमेल को फूड ऑफर करता है कोर्टशिप डिस्प्ले में, और नेस्ट जो है वो मेल ग्रेटर कॉकल ही मोस्टली बिल्ड करता है। नेस्ट में ये बहुत सारी लकड़ी और टहनियाँ लेकर बनाता है और टिपिकली इसमें तीन से पाँच, अ, चौकिश येलोइश वाइट अंडे देते हैं और, अ, बीस दिन में अंडे हैच होते हैं, चिक्स निकलते हैं और दूसरे बीस दिन में ये फ्लैज करना शुरू हो जाता है, यानी फ्लैजलिंग बन जा-, बन जाते हैं। ये बहुत नीचा उड़ते हैं, इसलिए इनके कई बार एक्सीडेंट भी हो जाते हैं रोड क्रैशेस में। तो कई को आप अर्बन एरियाज़ में हाईवेज़ के आसपास मरा हुआ भी पाओगे। बहुत shy bird है और जब भी इंसानों को देखता है झाड़ियों में छुप जाता है।
तो कमेंट करके बताइए आपका एक्सपीरियंस इन पक्षी के साथ, क्या आपने इनको देखा है और कौन से दूसरे पक्षी का मैं वीडियो बनाऊं, ये भी कमेंट में मुझे बताइए।